हेलो दोस्तों, क्रूशिएट में आपका स्वागत है। One place for your sports injury and joint replacement solutions. मैं doctor Prasad, sports injury and joint replacement specialist, head and founder of the team Cruciates. आज हम बात करेंगे कंधे का बार बार उतरना और बैंकार्ट टियर के बारे में। कंधे का जोड़ बाल और सॉकेट जैसा होता है। ह्यूमरस अथवा हाथ का हड्डी जोड़ में बाल की तरह काम करता है और स्केपुला अथवा कंधे की हड्डी जोड़ का सॉकेट बनाता है। ये हमारे शरीर का सबसे ज्यादा घुमाने वाला जोड़ है। ये घुमाव ही इस जोड़ की कमजोरी है। ये कमजोरी इस जोड़ को बार बार उतरने में मजबूर कर देता है। कंधे की मजबूती मुख्यतः लिगामेंट, कैप्सूल, ग्लिनॉइड लेब्रम और मांसपेशियों से मिलकर बनती है। इनमें किसी को नुकसान होने पर कंधा कमजोर होके बार बार उतरने लग जाता है। अब हम बात करेंगे कंधा किस कारण से बार बार उतरता है। खेल के दौरान चोट लगना, जिम के टाइम पे चोट लगना, ट्रैफिक एक्सीडेंट्स, सीधा हाथ के बल गिरना इत्यादि। कंधा मुख्यतः आगे की तरफ उतर जाता है। उतरने के दौरान ये जोड़ को कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाता है। ये बैंकॉट लीजन हो सकता है या हिल सैक लीजन हो सकता है। अब सवाल यह है कि बैंकार्ट टियर क्या होता है। जब कंधा आगे की तरफ उतर जाता है उस समय लेब्रम और लिगामेंट टूट जाते हैं। इसी को मेडिकल भाषा में बैंकार्ट टियर बोलते हैं। कभी-कभी बैंकार्ट टियर के साथ सॉकेट से हड्डी का छोटा टुकड़ा भी टूट जाता है। इसको हम बोनी बैंकार्ट लीजन बोलते हैं। आप इस सीटी स्कैन में देख सकते हैं कंधा उतरने के कारण हड्डी का एक छोटा सा टुकड़ा टूट चुका है। अब बात करते हैं हिल सैक लीजन क्या होता है। कंधे की हड्डी पर दबाव आने के कारण एक इम्पैक्टेशन फ्रैक्चर बन जाता है। इसको हम हिल सैक लीजन बोलते हैं। कंधा उतरने के दौरान हाथ की हड्डी का गोलाकार भाग आगे आकर सॉकेट से टकराता है, जिस वजह से वहां से फ्रैक्चर बन जाता है। अब हम बात करेंगे बैंकार्ट टियर का लक्षण के बारे में। कंधे का ढीलापन एक साधारण दिखने वाला लक्षण है। इसके अलावा कंधे में दर्द रह सकता है। मरीज को सिर के ऊपर हाथ उठा के करने वाले काम में दिक्कत आ सकती है, जैसे कि बॉल फेंकना, बैडमिंटन खेलना, टेनिस सर्विस करना इत्यादि। अगर आपका कंधा बार-बार उतरता है या बैंकार्ट टियर है तो स्विमिंग करना आपके लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है। अगर तैरते समय कंधा उतरकर जाम हो गया तो आप तैर नहीं पाएंगे। ये जान के लिए खतरनाक हो सकता है। बैंकार्ट टियर पता करने के लिए एमआरआई सबसे बेहतरीन जांच है। अब चलते हैं बैंकार्ट टियर के इलाज की तरफ। अगर आपको कंधे में ढीलापन महसूस हो रहा है या कंधा बार-बार उतर रहा है, आपको सर्जरी की जरूरत है। सर्जरी दूरबीन के द्वारा की जाती है। इस सर्जरी में मरीज को पूरा बेहोश किया जाता है। की होल्स के द्वारा दूरबीन जॉइंट के अंदर जाता है। पहले चोट की गंभीरता पता करने के लिए डायग्नोस्टिक आर्थ्रोस्कोपी किया जाता है। आप इस वीडियो में रिपेयर करने वाले बैंकार्ट टियर को देख सकते हैं। पहले लेब्रम को रिलीज किया जाता है, बाद में सूचर एंकर के मदद से रिपेयर किया जाता है।
हिलसैक लीजन है तो सूचर एंकर के मदद से पीछे से कैप्सूल के साथ रिपेयर किया जाता है। बार बार कंधा उतरने से कभी कभी सॉकेट की हड्डी को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसको ठीक करने के लिए लेटारजेट नाम का ऑपरेशन किया जाता है। इस ऑपरेशन के द्वारा कोराकाइड नाम का छोटा सा हड्डी के मदद से सॉकेट को दोबारा बनाया जाता है। ऑपरेशन के बाद पेशेंट को चार से छह हफ़्ते आर्म पोच पहनना ज़रूरी है। फिजियोथेरेपी के द्वारा धीरे धीरे से कंधे का मूवमेंट शुरू किया जाता है। तीन महीने के बाद पेशेंट सिर के ऊपर हाथ उठाकर करने वाले काम कर सकते हैं। WhatsApp your MRI for free opinion and free video consultation to the number displayed below. Keep watching our channel for more informational videos on arthroscopy and joint replacement.